नमिश्कार वेलकम टू माई चैनल कोकिंग विद रेनुबाला बहुत बहुत स्वागत है आपका अपनी चैनल कोकिंग विद रेनुबाला में सबसे बेले मैं आपको इनफर्मेशन देना चाहूंगी कि रेनुबाला चैनल के साथ साथ मैंने रेनुबाला बलॉग भी जुरू किया है जिस पे मैं ग्रेलू जानकारी के साथ साथ जो हमारे हिंदु धर्म के ब्रत उपवास होती है उनके कथा कहानी और जो ग्रेलू शिक्षा है थोड़ी बहुत आर्टिवेदी की जानकारी और रेमडीज और टिप्स, होम टिप्स का भी उसमें थोड़ा बहुता विवर्न प्रस्तुत करूँगी, प्रेजन्ट करूँगी, तो आज सबसे पहले तो आपको नवरात्री के शुब अपसर पर बहुत-बहुत शुब काम ना जया नवरात्रे आप सभी विवर्स के लिए सुख सम्रिदी स्वास्त्या सुरक्षा लेकर आए और नवरात्रों की मैंने पहले भी बहुत सी वीडियो जो हम बरत उपवास में फलोहारी डाल रखी है जैसे पेठे का हलबा, अलू का हलबा, गेये का, शकरगंदी का, गाज अलू के लड़ू, संगाड़े के लड़ू, संगाड़े के अलू की खटमटी नमकीन, ऐसी बहुत सी चीजे मैंने बरत उपवास में डाल रखी है, जो आप लेलिस्ट में भी देख सकते हैं और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी, ताह कि आप फलो हारी चीजों का उपवास में, आज हम मैंने समा के लड़ू भी डाले हुए, जो जनमस्पी स्पेशल नाम के पर डाले थे, और नारियल के लड़ू भी डाले हुए, जो भी आप बरत उपवास में परजो कर सकते हैं, तो आज हम समा के अक्ते, समा भी बोलते हैं, इसे सुंख्या चावल बोलते है उसकी मलाईडार गारी बहुत ही टेस्टी क्रीमी खीर आपको बताणी बताऊंगी तो यह मैंने 5 टेबल स्कून जो बजन में 75 ग्राम है सुंख्या चावल पंजाब में बोलते हैं और हिंडी बाशी चट्रों में समा के चावल बोलते हैं कुछ मोर्धन भी बोलते हैं वो मैंने बजन में 75 ग्राम ले ये थे और पांच टेबल स्पून अगर आप टेबल स्पून से लेते हैं उसे मैंने अच्छी तरह आपने चल्ली में डाल कर दोना है जो ब्रीक वाली चाय चल्ली होती है क्योंकि यह बहुत ब्रीक होत होता है जो हम फाराइबर निच वह्ता है वीटामीं के बाड अच्छी मिल्ट है जैह मारे जो डायेटरिव सिस्ट्रम के अर्गन्स है वाट इपनी आह बाल ग्लेर और बहुँत से वाबुछाता है तो आपने लेतने होती पॉलिषस्ट में दोब तो अब सबसे पहले मैं क्या करूंगी कि गैस का बर्नर करते हैं तो उसमें एक टेबल स्पून तक गी डालते हैं पहले हम अपने जो भी आपने ड्राइफूर्स इसमें डाले हैं क्योंकि ब्रत में उर्जा बनी रहे और थोड़ा नुटीशन भी मिलता रहे तो हम सोड़े ड अदाम, काजू, पिस्ता और रेजिन्स आप इसमें चिरोंजी भी डाल सकते हैं चिरोंजी बहुत ही फ्याइदे मंद ड्राइफूट है तो मैं जे ड्राइफूट से ले रही हूं आदा लिटर मैंने दूद लिया है बन फोर्थ कप चीनी लिया है चीनी की मत्रा आप अप गुलाब जल जा कुईवडा जल में से कोई भी आप ले सकती है जे ऑप्शनल है अपने टेस्ट के माइब जब भी आप ले जे सिंथ्याथिक कीजिए ना ले जो रिजनली ले जैसे मैंने डाबर का लिया है केवडा और गुलाब जल पतांजली का गुलाब जल सो परसेंट प्रील्क ये था सिम्हड प्योर है तो आप दरे हमें ड्राइफ रूट्स को फ्राइख करेंगे काज्जा य Eb hah 21 को पहले कड़ाई में इसलिए опас तो मैं पहले ही क्योंकि फ्राइप के यह हैं उसका टेस्ट बहुत ही बढ़ी करने के लिए तोड़े हमने लिए ठोड़ा साही बूंना होता है इसका टेस्ट इन्हेंस करने के लिए थोड़ा पिंकिश होने पर मैंने उतार लिया है अब मैं ऐसे ही पिस्ताज को कर लूँगी क्योंकि हमारी खीर बहुत कम है इसलिए मैंने थोड़ा थोड़ा ही ड्राइफूर्स लिया है फिर भी काफी ज्यादा हो जाएगा रेजिन जाए जोगो हम बिल्कुल लास्क में डालेंगे हमारा घी गर्म है इसमें से ही बहुत अच्छे फूल जाएंगे सिर्फ एक आदा स्किंट के लिए ही करना है देखिए जोगे दूद में भी फूल जाएंगे अगर आप ना भी करें तो दूद में खूब फूल जाते इसे उसे इसे सेंदा सेंदा थोड़ा मूल दूदी इसे बहुत ज़्यादा इसका बढ़ जाता है कि बहुत इसकी फिर प्यार होती है एक दो मिन्टी हमें इसने कम आंच पर बिल्कुल स्लो आंच पर इसे घी में ऐसे भूनना है अब मैं इसमें आदा लीटर डूद डाल दूद जो मैंने मिन्का रखा है और जे दूद मैंने सुवे जब दोदी देकर गया था तब ही गरम करके रख लिया था आप फूल फू पर शाला है यह बहुत गाड़ा दूद है किसी का घर का गाएं का तो अव इसे हम लागते चलाते हुए ऐसे ही जो बीच वीच में हलागते जाएंगे जो चाबल है हमारे वह पेंदे पेना लगे बैसे मैंने कडाई मोटे पेंदे वाली लिया तो अब इसे हम उने ले मैं क्या करूंगी के थोड़ा सा दूद में केस्टर भी डाल कर रख दूंगी कि अले जी मेरे पास छोटी लैची है क्योंकि हमारी जो खीर की मत्र है कम है तो इसमें एक लैची के दाने ठीक रहेंगे अगर आपके पास एक लीटर है इसके ज्यादा की बना रहें तो आप 2-3 लै वह अच्छी तरह दूंद में आ जाए बाद में लैची पाउडर मलाकर नहीं डालूंगी इसके कई गुना ज्यादा कुछ हुआती है जब लैची पक नाती है और इसके पूरे गुन भी दूंद में उतराते हैं तो मैं इसके खीर के साथ ही पकाऊंगी इसे ताकि हमारे दूद में सौरी बिगो दूंगी नहीं आप खरल में भी खरल बट्टे में भी इसे दूद के साथ पी सकते हैं ऐसे इस परकार से अब अपनी खीर को मीडियम तू लो स्लेम पर बीच बीच में हलाकते हुए पकाएंगे जब थोड़ी गारी हो जाएगी तो हम लगातार इसे हलाकते हुए पकाएंगे हमने अपनी खीर को बीच बीच में हलाते हुए पकाना है यह हमारी खीर है बहुत जल्दी त्यार हो जाएगी क्योंकि हमने चावलों को आदा गंटा पहले भिगो दिया था और दूसरी बात हमने घी में इसे थोड़ा सेक लिया था जो इसमें मलाई आएगी गाड़ा पनाए तांकि जी अच्छी तरह कड़के अब इतना स्वाद है वो कई गुना बढ़ जाए और दिरे दिरे कड़ते हुए बनी मलाई इसमें बनती जाए तो इस परकार से हम इसे और पकाएंगे इसे दस मिन्ट हो गए है पकते हुए तो अगर आपको लगे के थोड़ा दूर कम है क्योंकि जी चाबलों की क्वालिटी पर डिपेंड करता है जितना मैंने मत्रा बताई है बहुत आदा लिटल के लिए बताई ही है अगर चाबल आंपालिश्ट और बढ़िया हो तो कई बार दूर की मत्रा हमें और भी ज्यादा डालनी पड़ती है तो आप डाल सकते है मेरा को भी दूर की थोड़ी मत्रा और डालनी पड़ेगी क्योंकि मैं चात्ति हूं के थोड़ा और यह पक जाने पांच मिंट और पक जाए तांकि उसका जो टेस्ट काफी इनहेंस हो जाता है बढ़ जाता है अच्छा लगता है विगोकर रखा है उसे हम खरल में डाल कर इस प तो आप ज्यादा मत्रा में केस्तर डाल रहे हैं फिर तो आप ऐसे कर सकते हैं कि केवडा और ग्राफ जल को वाइड भी कर सकते हैं जो दोनों चीजे ऑप्शनल अगर तो आप ठंडी प्रोसनी है तो इसे डालिए बहुत तेस्टी बनेगी अगर आपने पूओं के साथ गर प्रतिरोदक शक्ती को भी बढ़ाता है इस परकार से हम इसे गोट लेंगे मैंने केसर वाला दूद भी डाल रखा सर्दी जुकाम से बचने के लिए सर्दी में हाफते में एक बार हमें जुरूर प्रजोग करना चाहिए तांके हम सर्दी के दिनों में सर्दी से बच सकें बहुत गाड़ी भी होगी है अब इसमें मैं टू टी स्पून डैजी ग्रेटिट कोकोनेट नारियर का जानिके बुरादा मला रही हूं तांके इसके साथ पक जाए इसमें गाड़ा पन भी आए और टेस्ट भी बढ़ जाए थोड़ा सा दूद में और एड़ कर रही हूं इसे ज्यादा समय तक भी होया है और ज्यादा मिन्ट तक दो चार मिन्ट तक घी में बुना है तो जे पंद्रा मिन्ट में ही बनकर बिल्कुल टेस्टी ठाने लाइक हो यक्ती है जो किसमी से वह हम इसके साथ ही मला देंगे तांके थोड़ी सी रख लेंगे उपर गाड़ी तांके जो अच्छी तरह फूल जाए गरम दूद में खीर हमारी बहुत बढ़िया पक रही है इसके बहुत अच्छी अच्छी कश्ववारी है क्योंकि हमने घर घी में चाबलों को शुद्ध घी में फ्राई किया था इलाइक की डाली है जे बन फोर्थ कप मैं मला रही हू इसमें शूगर और दूद मेंने पहले आदा लिटर लिया था फिर मेंने आदा कपसे थोड़ा सा जादा मला दिया तांके हमारी जो खीर अच्छी तरह त्यार हो जाए क्योंकि मेरा चाबल बहुत बढ़िया था ये खूब फूला और मेरे को और दूद मलाने की जरूरत प खतम करता है शाइद इसलिए ही हमारे बजूर्गों ने नवराक्त्री बरत उपवास आदी में इसका प्रजो करने की सला दी होगी ताके उन दिनों में हम भारी बोजन भी नहीं करते हैं जो हमारे पेट के औरगन है वो इस परकार की चीजों का प्रजो करके शशक्त हो सके रोग रहा तो हो सके देखिए हमारी खीर इस पर कार्की बन गई है अब एक दो मिंटम चिन्नी को गुलने देंगे और इसके साथ ही हम लाएंगे इसमें केसर जो मैंने खल बट्टे में करके रखा है इससे कलर भी आएगा और टेस्ट भी आएगा अब थोड़ा सा दूर मै कि जो पूरा केसर है हमारा इसमें दूद में खीर में चला जाए वेस्ट मा जाए एक दो चम्मच मैंने दूद इसमें खल बट्टे को जानिके दूने के लिए ही कह लिए जिए के ओर डाल दिया है देखिए हमारी कैसी रवड़ी जैसी गाड़ी मलाईदार खीर बनकर रेड़ी है तो यह 15-20 मिन्ट में ही त्यार हो जाती है थोड़े से ड्राइफ्रूट्स जो हमने फ्राई के ते मैंने काटकर रख लिए है थोड़े से हम बीच में मला देंगे और थोड़े से गार्निशिन के लिए रखेंगे तांकि जोब हम सरब करें तो यह खीर अच्छी लगी अब ग्यास का बनना बंद कर देते हैं देखिए हमारी खीर बिल्कूल बनकर पोस्तिक जाइक के इदार र्याड़ी है तो मैंने सेव की खीर भी डाल रखी है जो भी आ देती है तो एक मैं और इंफर्मेशन देना चाहूंगी जो मेरे लोकल वीवर्ग है उनके लिए कि मैंने ड्राई केक्स का अपना काम शुरू किया है जहां पर ड्राई केक्स की कोचिंग भी देऊंगी मैं और मैं सेल भी करती हूं अगर किसी ने लेने हो हमारी से सकता है और उनकी कोचिंग भी ले सकता है कि हमारी गाड़ी बहुत ही कुश्मूदार खीर बनकर रेड़ी है अब हम इसे किसे अच्छे से सर्भिंग बावल में निकाल लेंगे बिलकु रबडी जैसी हमारी खीर बनी है जो खाने की द्रिष्टी से पोस्तिक्ता की द्रिष है तो इसे हम इस परकार से सर्भिंग बावल में निकाल लेंगे जो ड्राइफ्रूट्स हमने किये थे फ्राई उसको मैंने ब्रीक-ब्रीक काट लिया इसकी गार्निशिंग करेंगे तांकि खाने वाले का फटा-फट बिना भूख के भी दिल करें उसकी भूख भढ़ नवरापत्रों के लिए श्पैشल समा की आक्टे की मोर्धन की सोंखिया चावलों की बोलते हैं पंजाब में खीर बनकर बिल्कु रेडी है तो लीजिए साहब आपके लिए खीर तेयार है आप भी इस परकार समा की आक्टे की चावल की सौरी खीर बनाईए दुर्गा मा को और पन कीजिए भोग लगाईए खुद खाईए और अपने मेमानों को खलाईए बरतों का खूप लाव उठाईए और जे बरत आपके लिए स्वास्तिया की द्रिस्टी से भाग्या की द्रिस्टी से मंगल कारी हो अब हम मिलेंगे लेक्स ट्रेस्ट में तब तक के लिए